Hello guys, I am here for the discussion of SFM November 20 paper. ये paper का discussion I think सबसे ज़्यादा important होगा because जो मुझे पता चला वो ये है कि SFM के paper के बाद New Course में बहुत सारे बच्चों ने ऑप्ट आउट कर दिया, okay, and they did not go for the further exams. तो that is why it becomes very very important and imperative for us to discuss कि क्या paper आपको इतना ज़्यादा टफ लगा कि आप आगे paper लिखने के लिए नहीं गए। Okay, and I am sure everybody is waiting for me to discuss कि मैम आप बताओ कि paper डिफ़िकल्ट था, paper conceptual था, करने जैसा था कि नहीं था, या फिर आउट ऑफ Syllabus था, ओके, तीन घंटे में होने लायक था कि नहीं था। मैं ज़रूर डिस्कस करूँगी इन बातों पे, लेकिन धीरे धीरे डिस्कस करते हैं। ये paper गाइज अपने आप में एक माइलस्टोन है। हमें बहुत इंपॉर्टेंट मैसेजेस लेने चाहिए, हमें इंपॉर्टेंट फीडबैक्स लेने चाहिए हम सबको, दैट कि हमें प्रिपरेशन करते समय ये ध्यान में रखना पड़ेगा कि जो तैयारी हम करते हैं, लाइक हमें कैसे आदत पड़ गई हम सबको, मैं किसी एक को नहीं बोल रही हूँ, ओके, ना बच्चों को तो बिल्कुल भी नहीं बोल रही हूँ मैं, कि जो ओल्ड कोर्स की Practice Manual होती है, हम सब जानते हैं कि SFM में ज़्यादा कोई चेंजेस होते नहीं हैं। जो क्वेश्चंस मैंने शायद अपने मास्टर्स के समय पढ़ा था वही क्वेश्चंस मैं तुम लोगों को पढ़ा भी रही हूँ, या सब लोग वही क्वेश्चंस पढ़ रहे हैं और वही क्वेश्चन सब लोग पढ़ा भी रहे हैं, तो कोई मेजर लेवल का कोई चेंज होता नहीं है। अमेंडमेंट का मतलब होता है टॉपिक्स का एडिशन और डिलीशन हमारे सब्जेक्ट में, या फिर डिफिकल्टी लेवल का बढ़ना, तो करिकुलम में थोड़े एडवांस लेवल पे जाना, वही चेंजेस हो सकते हैं SFM में। forex चेंज हो जाएगा लाइक डायरेक्ट टैक्स और इनडायरेक्ट टैक्स के जैसे, वो पॉसिबिलिटी नहीं बनती है यहाँ पे, ओके। तो हमें कैसे आदत पड़ गई थी कि ओल्ड कोर्स का जो Practice Manual है या जो पुराने R T Ps, M T Ps या एग्जाम पेपर्स होते हैं, उसमें से ही क्वेश्चंस निकाल करके हम तैयारी करके जाते हैं, अच्छी प्रैक्टिस करके जाते हैं। लेकिन इस बार दिक्कत क्यों हो गई, और मतलब हर बार क्या होता है, एक या दो क्वेश्चन डिफिकल्ट होते हैं, और डिफिकल्ट एज इन कि बिना देखे हुए होते हैं, और वो क्वेश्चन अगर हम छोड़ भी देते हैं तो हमें ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आती, because majority इस बार से उल्टा, मेजॉरिटी ऑफ the questions कहीं ना कहीं से हमारे स्टेटेड करिकुलम के अंदर से होता है। इस बार ऐसा नहीं हुआ। इस बार क्या हुआ कि मेजॉरिटी क्वेश्चंस आपके बिना देखे हुए थे। Practice Manual old R T Ps और एम टी पीज और पास्ट एग्जाम पेपर से कट पेस्ट paper नहीं था। एंड that is why जैसे आपने क्वेश्चंस खोला होगा या paper आपने देखना चालू किया तो वन बाय वन आपको शायद ऐसी फीलिंग आई कि मुझे ये भी नहीं आता, मुझे ये भी नहीं आता, मुझे ये भी नहीं आता, मुझे ये भी नहीं आता। Correct, that's what I can anticipate from the students perspective. लेकिन जब मैंने पेपर देखा, you know, then I found that कि शायद ये भी हो सकता है गाइस कि आपने पेपर, आप इतने घबरा गए या इतने नर्वस हो गए कि आपने पेपर में जो क्वेश्चंस थे आपने पूरी तरह से उनको पढ़ा भी नहीं, डर के मारे पॉसिबली। ओके, क्योंकि जब मैंने, देखो ये बात ध्यान रखना कि अगर मैंने कोई चीज़ पढ़ाई हुई है और अगर कोई चीज़ मैं क्रैक कर, कर पा रही हूँ नॉर्मल सिनेरियो में, तो आप बिल्कुल कुछ भी नहीं कर पाओगे, ये मैं एक्सेप्ट नहीं करूँगी। बिकॉज अगर मुझे करना आ रहा है कहीं ना कहीं, ओके, तो आपको कुछ ना कुछ करना ज़रूर आ जाएगा। That is because that is what is a student and teacher relationship is. Okay, तो मैं ये बोलना चाह रही हूँ कि शायद आप क्वेश्चंस जब पढ़ना चालू किया तो आप दिमाग में प्री सेट थे कि आपको देखा हुआ पेपर आएगा, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। लेकिन बिलीव मी गाइस, क्वेश्चंस जो थे वो आप कर सकते थे। ओके, मैं, मैंने किया है सॉल्व, सॉल्व क्वेश्चंस। हाँ, एक चीज़ ज़रूर है, नंबर वन, पेपर बहुत conceptual था। पेपर के अंदर कॉन्सेप्ट जो पढ़ाया गया आपको, उसकी एप्लीकेशन एक अलग तरह से आपको करनी थी जिसका पहले कोई एग्जाम्पल आपने नहीं किया था। ये point number one. Point number two, आपको रिगरस प्रैक्टिस चाहिए थी सो that कि कॉन्सेप्ट्स के बीच में जो इंटरलिंकिंग होती है, टॉपिक्स के बीच में जो इंटरलिंकिंग होती है, वो आप रिकॉल कर पाओ उस तीन घंटे के अंदर में। So it is a very very important message for all of us that henceforth our preparation needs more attention. Okay, एक चीज़ ज़रूर है जो आपके फेवर में जाती है, वो ये है कि जो क्वेश्चंस या फ्यू क्वेश्चंस जो करने लायक थे एक्चुअली एग्जाम के अंदर में, उस क्वेश्चंस में जो डेटा था वो काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूजिंग था और हमें लगा कुछ गलती है डेटा के अंदर में। उसकी वजह से क्या हो गया कि जो क्वेश्चंस आप कर सकते थे उस क्वेश्चंस में भी अपनी वाट लग गई, बिकॉज ऑब्वियस सी बात है तीन घंटे के अंदर में आपको पूरा पेपर सॉल्व करना है, राइट। और जो क्वेश्चन आपको करना आ रहा है, आठ नंबर का पेपर है, उस पेपर, उस क्वेश्चन के अंदर भी अगर डेटा बरा, आप दिमाग में आपने पढ़ना चालू किया, आपको लगा यार ये सम तो मैं कर सकता हूँ या कर सकती हूँ, लेकिन जैसे ही आपने सॉल्व करना चालू किया आपको मालूम पड़ा कि नहीं ये डेटा इसमें ऐसे होना चाहिए था लेकिन नहीं दिया हुआ है। तो इसमें मैं आपका फेवर ज़रूर करूँगी कि वो डेटा सच में अच्छी तरीके से नहीं दिया हुआ था, बहुत कंफ्यूजिंग था, मेरे लिए भी कंफ्यूजिंग था, तो नेचुरली आपके लिए भी बहुत कंफ्यूजिंग रहा होगा और शायद आप बहुत घबरा गए। ओके, तो I think we require the concluding point, the crux of the problem is that we need to prepare and practice better. इसमें कोई भी टेंशन की बात नहीं, लेकिन मैं आपको ये बात बताऊंगी कि इतने क्वेश्चन जितने आए, मेजॉरिटी कॉन्सेप्ट्स, मतलब 90% ऑफ द concepts मैंने क्लास में पढ़ाया हुआ है, लेकिन पता नहीं क्या हुआ क्या नहीं हुआ मुझे नहीं पता। मैं डिस्कस करती हूँ और आपको एक एक सम का सोल्यूशन जो मैंने हैंड रिटर्न बनाया है वो आपको मैं दिखाती चली जाऊँगी। Just try to take a hint from that. Number 2, paper 3 घंटे में ख़त्म होने जैसा नहीं था, अगर क्योंकि मैंने हाथ से लिखा है पूरा, एक एक स्टेप जैसे पेपर में लिखना था, because I need to get into the shoes of the student in order to understand कि अगर बच्चा पेपर लिखे और मैंने बहुत स्पीड में लिखा है और मुझे ऐसा लगता है कि मेरी स्पीड बहुत अच्छी है लिखने की, तो 3 घंटे में पेपर नहीं ख़त्म होगा, because हर क्वेश्चन बहुत लेंदी था। ये पेपर 3 घंटे में शायद ख़त्म होने जैसा नहीं था, आपको ज़रूर, अ, टाइम लगा होगा, क्योंकि यूजुअली हम लोग दो ढाई घंटे में, मतलब अगर मैं लिखने बैठूँ तो मैं दो ढाई घंटे में पेपर ख़त्म कर लेती हूँ, लेकिन मैंने ये पेपर में मुझे द-, थोड़ा ज़्यादा टाइम लगा, इसका मतलब आपके लिए थोड़ा और ज़्यादा टाइम लगा होगा, इस बात पे मैं अग्री करती हूँ। Okay, but let's not complain, I think we should prepare better. Now start the discussion. I think first question was very very easy and very very simple also, because this question was comparison between no cover and forward cover. तो हमें जो ये रेट्स दे रखी थी, I think लिखा हुआ है Z X Limited has made purchases worth dollar eighty thousand on first May twenty twenty for which it has to make a payment. ये पेबल का सम है और इन लोग को डॉलर बाय करना है, करेक्ट ना, रुपी पर डॉलर बाय करना है। तो एटी थाउजेंड डॉलर्स का इनका परचेज है, तो ऑब्वियस सी बात है कि जिसमें आउटफ्लो कम होगा वो हमारा आंसर होना चाहिए। तो no cover versus forward cover का क्वेश्चन है। फॉरवर्ड कवर की रेट दे रखी है रुपीज़ सेवेंटी फोर पर डॉलर। एक इस क्वेश्चन में एक और दिक्कत आई, मैंने पेपर जब सॉल्व करने में बैठी पॉइंट बाय पॉइंट, तो मैंने ये ऑब्जर्व किया कि हर जगह पे इन लोगों ने ये जो दे रखा है ना alphabets I N R slash U S D, तो हम लोगों ने पढ़ते समय ये पढ़ा है कि जब भी ये अल्फ़ाबेट में देते हैं ये एक्सचेंज कोटेशंस होते हैं, नोटेशंस नहीं है। रुपी और डॉलर का नोटेशन होता है तो रुपी पर डॉलर होता है, नोटेशन साइन जो होता है उनका। और अगर अल्फ़ाबेट में देना है इनको तो ये उल्टा चलना चाहिए, मतलब यहाँ पे रेट होनी चाहिए थी U S D slash I N R seventy five. क्योंकि हम रुपी और डॉलर का रिलेशनशिप जानते हैं इसलिए शायद हम वो कॉमन सेंस बिठा पाए, वरना मुश्किल था बहुत ज़्यादा। ये गलती है। अच-, लेकिन अगर पूरे पेपर में यही वाला अजम्पशन फॉलो करते, हर जगह पे ऐसे ही करते, तो भी कोई दिक्कत नहीं थी। लेकिन अगर 3 बारी इस तरह का क्वेश्चन उन्होंने टाइप किया है तो कहीं पे I N R slash U S D use किया है और कहीं पे U S D slash I N R use किया है for the same rate rupee पर डॉलर, वो चीज़ गलत है, वो चीज़ पे इनकी इम्प्रूवमेंट होनी चाहिए। इस बात से मैं अग्री करती हूँ। बच्चों के लिए खास करके मुश्किल है बहुत ज़्यादा कि एक समय में मुझे ऐसे समझ, मतलब ये तो क्या हो गया कि इमेजिन करने वाली बात हो गई थोड़ी सी। ओके, बट अगेन मैं बोल रही हूँ, हम कंप्लेन करने से कोई फ़ायदा नहीं होता है। It's better that we, move ahead with a positive like thought process. Okay, तो अपने यहाँ पे फॉरवर्ड की रेट दे रखी है सेवेंटी फोर पर डॉलर और मुझे जो आया इसमें आया देखो यहाँ पे फॉरवर्ड कवर का के हिसाब से और प्रीमियम दे रखा है उन्होंने, तो प्रीमियम भी मैंने यहाँ पे लगाया, देखो सेवेंटी फोर रुपीज़ पर डॉलर और एटी थाउजेंड डॉलर्स में रुपी का अमाउंट ये हो गया, प्रीमियम लिया है मैंने। ओके, उन्होंने लिखा है कि प्रीमियम लगेगा वन परसेंट का, तो वन परसेंट का हम लोगों ने प्रीमियम लिया है। फिफ्टी नाइन लाख ट्वेंटी थाउजेंड का आउटफ्लो है रुपी टर्म्स में, उस पर वन परसेंट का प्रीमियम आएगा और साथ में उन्होंने ब्याज का रेट दे रखा है, तो टेन परसेंट के हिसाब से छः महीने का ब्याज भी आएगा। मतलब अगर आप फॉरवर्ड कवर चूज़ करोगे तो आपको ये अमाउंट का पेमेंट करना पड़ेगा, करेक्ट। नो कवर के लिए क्या किया है कि वो जो रेट्स दे रखी हैं उनको प्रोबेबिलिटी के साथ मल्टीप्लाई करके मैंने रेट निकाला है। मतलब अगर हम कुछ भी नहीं करें और सीधा छः महीने के एंड पे जा करके जो मार्केट में रेट चल रही है उस पर खरीद के अगर हम पेमेंट करते हैं तो मेरे घर से रुपीज़ कितना जाएगा वो निकाला है। तो fifty nine lakh seventy six thousand जाता है। I think no cover is better. अब देखो यहाँ पे क्या प्रॉब्लम आ गई कि फॉरवर्ड कवर प्रॉपर हेजिंग कहलाएगी, नो कवर हेजिंग नहीं होती है। नो कवर में आप अपने रिस्क को पूरा ओपन रखा हुआ है एंड फॉर दैट रीज़न मैंने यहाँ लिखा है though no cover is a better option but क्योंकि पैसे कम जा रहे हैं, but final decision would depend on the risk appetite of the organisation. अगर कंपनी रिस्क एवर्स है then you should go for a forward cover only because that is a sure short answer for them. And if the company has got some risk appetite, risk लेने की एबिलिटी है और रिस्क एपेटाइट अगर उनकी अच्छी है then I think they can hold on to no cover. Question number two पे चलते हैं। ये भी क्वेश्चन करने जैसा है पूरा का पूरा, कोई कर, कोई भी दिक्कत नहीं थी सम के अंदर में। हम लोगों ने ऐसा सम क्लास में मैंने दो कराए, एक भी नहीं दो कराए, एक यूरोपियन ऑप्शन का भी कराया है कि नोड्स पे कैसे कैलकुलेशन करते हैं, और उसके बाद मैंने अमेरिकन ऑप्शन का भी कराया था कि वो जो नोड होते हैं जैसे एन टू एन थ्री पे अगर कंपैरिजन करने को हो तुमको, तुम कंपेयर करके कैसे आगे बढ़ोगे। तो I think it is a very very manageable sum. मैंने यहाँ पे प्रोबेबिलिटीज़ निकाली है, तो प्रोबेबिलिटीज़ मेरे हिसाब से इस क्वेश्चन में प्रोबेबिलिटी जो है ऊपर जाने की प्रोबेबिलिटी एट परसेंट है और नीचे जाने की प्रोबेबिलिटी फाइव परसेंट है। तो आपके जितने भी एरोज तुम्हारे ऊपर जा रहे हैं वो सारे एट परसेंट से बढ़ेंगे और जितने एरोज नीचे जा रहे हैं वो सारे एरोज फाइव परसेंट से नीचे जा रहे हैं। उसके बाद ये क्वेश्चन बिल्कुल सिंपल हो गया। खास करके मैंने बोला हुआ है तुमको कि अगर तुमको ई दे दे तो तुम्हारा प्रॉब्लम पूरा खत्म हो गया, तुमको कुछ भी नहीं करना है, टाइम एडजस्टमेंट नहीं, कुछ नहीं, सीधा वो फैक्टर यूज़ कर लेना है। तो यहाँ पे देखो प्रोबेबिलिटी निकालने को बोला है, तो प्रोबेबिलिटी निकालने का फॉर्मूला तुमको पता है R minus D divide by U minus D. तो यू तुम निकाल सकते हो ना, यू और डी तुम निकाल सकते हो। फॉर एग्जाम्पल अगर तुम वन ज़ीरो एट को हंड्रेड से डिवाइड करोगे तो एट वन पॉइंट ज़ीरो एट आ जाएगा, और नाइन्टी फाइव को तुम हंड्रेड से डिवाइड करोगे तो तुमको पॉइंट नाइन फाइव आ जाएगा, दैट वे। ओके, तो लिखा है the probability of price moving up and down, वो निकाला है, और and expected pay offs at each nodes N one, N two and N three, ये हम लोग कर सकते हैं, राइट। ध्यान देना एन वन, एन टू और एन थ्री पे पे ऑफ्स निकालने को बोला है, राइट। तो एन टू, एन थ्री पे तो निकालोगे ही, एन टू एन थ्री पे निकालोगे, लेकिन एन टू एन थ्री पे निकालने के लिए तुमको ये जो है ना एरोज यहाँ पे, ये 116 और 102 को डिस्काउंट करके एन टू पे लाना पड़ेगा, 102 और 90.25 को डिस्काउंट करके 95 पे लाना पड़ेगा, और एन वन पे भी निकालने को बोला है। तो जो तुमको अमेरिकन है तो कंपैरिजन भी आएगी तुम्हारी, और कंपेयर करके जो हायर वैल्यूज़ होंगे वो लेकर के तुमको एन वन पे आना पड़ेगा। I think let's see the solution. देखो, I am not discussing too much because this is a question which we have done in the class and, uh, सारे करिकुलम्स मैंने कराया है, कोई भी ऐसा करिकुलम है जिसमें मैंने नहीं कराया है। फास्ट ट्रैक में भी करवाया है और रेगुलर में भी कराया है। देखो यहाँ पे निकाला मैंने 18.64 आया और यहाँ पे 4.6 और यहाँ पे 0 है। 18.64, देखो यहाँ पे ये प्रोबेबिलिटी निकाला मैंने इस तरह से, यू कैन सी, ओके। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे 108 आया और यहाँ पे, अ, मैंने फैक्टर ले लिया ना, उन्होंने जो दे रखा है फैक्टर 1.05127, अ, मतलब बेसिकली ब्याज का जो रेट है और टाइम के साथ में ऑलरेडी दिया हुआ है, तो मुझे कैलकुलेशन करनी नहीं है, तो मैं एज इट इज़ कॉपी कर दिया मैंने यहाँ पे। तो प्रोबेबिलिटी आ गई 0.779 up going probability and probability of stock, uh, going down is 22.10। तो नोड 1 पे देखो मैंने वैल्यू निकाली, ये कहाँ से लिया मैंने वैल्यू, ये 18.64 जो है ना तुम्हारा, ये वाला और ये वाली, इसको डिस्काउंट करके एन टू पे लाऊंगी और फिर 4 पॉइंट लाऊंगी यहाँ पे और फिर कंपेयर करूँगी। अमेरिकन ऑप्शन है ना ये, तो अमेरिकन ऑप्शन अगर है तो बेसिकली इसमें ये बात है कि 2 साल का है पूरा ये, तो तुम चाहो अगर ये यूरोपियन ऑप्शन होता तो तुम 2 साल के एंड पे एग्जिट मार सकते थे, बिकॉज यूरोपियन ऑप्शन में एक्सरसाइज तो मेचोरिटी वाले दिन ही कर सकते हो, अमेरिकन ऑप्शन में बीच में भी तुम निकल सकते हो। तो यहाँ पे हमें, अ, एन टू पे पे ऑफ निकालना पड़ेगा, तो तुमको 108 माइनस 98 करना पड़ेगा, तो वो एक पे ऑफ होगी, और डिस्काउंट करके जो लाओगे वो एक पे ऑफ होगी, ओके। और दोनों को कंपेयर करना है, अगर वैल्यू, अ, जो ज़्यादा आती है उस हिसाब से आगे बढ़ेंगे, rather than discussing verbally I think I should show you. देखो सी you one वो डिस्काउंट करके लाया मैंने, ये देखो डिस्काउंट करके लाया है, और सी you to टेन, देखो 108 माइनस 98 10, higher of C U one and C U two is 14.78, यानी कि हमें 1 ईयर के एंड पे नहीं निकलना चाहिए, हमें 1 ईयर और वेट करना चाहिए। तो हमने ये वाली वैल्यू यूज़ ली है, मतलब वहाँ पे सी यू पे। नोड 2 पे हमने सेम कंपैरिजन करी है और दोनों के जो हायर वैल्यूज़ है, देखो ये वाली वैल्यूज़, दोनों को लेके डिस्काउंट करके वापस से हम लोग 0 पे आ जाएंगे। वो देखो 11.67 की वैल्यू आई है, तो value at N one 11.67, value at N two 14.78 and value at N three 3.41। मैंने ऐसे तो हम कभी लिखते नहीं हैं, बट क्योंकि क्वेश्चन उन्होंने पूछा है ना उस तरह से कि आप एन वन, एन टू और एन थ्री पे आप वैल्यू निकालो, तो मैंने अकॉर्डिंगली वहाँ पे लिखा के, अ, निकाल के रखा है, ठीक है।
तो मुझे नहीं लगता इस पर आपको ज़्यादा दिक्कत हुई, बिकॉज ये सम अपना प्रॉपरली करा हुआ सम था एक, अ, पे, घर पे भी। ये क्वेश्चन थोड़ा आपके हिसाब से डेफिनेटली थोड़ा डिफिकल्ट था, ओके, बट इसके भी सोल्यूशन मैंने बनाया है एंड लेट अस सी। ये question was not like a very very straightforward question from the students point of view actually. On Tuesday, because हमने जितने भी var के सम्स किए थे वो सारे पोर्टफोलियो पे किया था, बॉन्ड पे किया था, इक्विटी पे किया था, यू नो इन चीज़ों पे किया था, कॉल पे किया था, पुट पे किया था, वो नहीं पूछ के कुछ और पूछ दिया इन्होंने। On Tuesday morning, because this sum is very unique, I'll definitely discuss more in detail. On Tuesday morning, an investor while going through his bank statement has observed that an amount of rupees 7 lakh is lying in his bank account. This amount is available for use from Tuesday till Friday. Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. चार दिन का टाइम है। The bank requires a minimum balance of rupees 1000 all the time. The investor desires to make a maximum possible investment where value at risk should not be ex-, should, should not exceed the balance lying in his bank account. इसका ये मतलब हुआ कि 7 लाख रुपीस उसके पास में है और बैंक को मिनिमम बैलेंस 1000 का चाहिए, तो 7 लाख माइनस, अ, 1000 आप कर दो, मतलब उतना पैसा वो रिस्क पे डाल सकता है। Can we say that amount is value at risk? तो var is like 7 lakh minus 1000। उसके बाद क्या बोला पता है, द स्टैंडर्ड डेविएशन, मतलब जिस सिक्योरिटी में पैसा जाएगा उसके बारे में बोल रहा है। The standard deviation of the market price of the security is 1.5% per day. इन हमें तो 4 दिन के लिए चाहिए। The required confidence level is 99%, right? तो 99% का Z value मतलब 1% var हो गया वो is 2.33, all of you know that, right? तो हमें क्या निकालना है, देखो हमें क्या निकालना है, हमें निकालना you are required to determine maximum possible investment. देखो मैंने ये किया है यहाँ पे, amount lying in the bank account is 7 lakh, minimum balance required by the bank is 1000, maximum, uh, value at risk जो हम डाल सकते हैं वो है 6,99,000। मतलब योर var, मतलब var का आंसर आपको दे रखा है और तुमको निकालना है इन्वेस्टेड अमाउंट। तो अपने को var का फॉर्मूला पता है ना, मतलब मैंने डिटेल भी बहुत किया है, बट फिलहाल तो मैं फॉर्मूला से बात करूँगी। X into sigma into Z value, right? तो डेली एस डी दे रखा है तुमको zero point zero one point five percent daily है, तो मैंने 0.015 लिया है 1.5% को और रूट ऑफ 4 लिया है। मैंने बोला था तुमको कि अगर तुमको कम मैच्योरिटी का अगर, अ, स्टैंडर्ड डेविएशन पता है तो हाई मैच्योरिटी में जाने के लिए multiplied with the root of that number of days और नंबर ऑफ मंथ्स करना होता है। तो हमें 4 दिन का चाहिए ना, तो मैंने रूट ऑफ 4 मल्टीप्लाई कर रखा है बिकॉज डेली एस डी दे रखा है। जेड की वैल्यू 2.3 आ जाएगी और 6,99,000 तुम्हारे आंसर में आएगा। That is a VaR. So how much money you can maximum invest, जिससे कि तुम्हें 6,99,000 से ज़्यादा पैसा तुम्हारे रिस्क पे ना आए, बिकॉज उससे ज़्यादा पैसा तुम्हारे अकाउंट में नहीं है। तो गाइस ये सॉल्व किया है और आंसर आया है तुम्हारा 10 लाख रुपीज़, ये 10 लाख रुपये आया आंसर में। Okay, next question is question number 2A। Okay guys, ये क्वेश्चन, अ, जब मैंने देखा तो मुझे एक चीज़ ये याद आई कि हर बैच में, हर जगह पे जब भी मैं इक्विटी पढ़ाती थी, सेकेंड या थर्ड लेक्चर में हम लोग एक टॉपिक पढ़ते थे, उसका नाम है डिस्कशन ऑन केई एंड ग्रोथ, याद कर लो। ओके, तो ग्रोथ में मैंने तुम लोग को दो फॉर्मूलाज पढ़ाए थे। देखो क्वेश्चन क्या है, पहले वो देखते हैं, उसके बाद बात करेंगे। क्वेश्चन में लिखा हुआ है यहाँ पे कि A B industries has equity capital of, uh, 12 lakhs, debt is 8 lakhs and annual sales of 30 lakhs. Okay, two mutual exclusive proposals are under consideration for the next year. मैंने सम करते समय, uh, आई, आई एज पर मी ये जो डेटा दे रखा है ना 12, 8 और 30 का, वो उसका कुछ ज़्यादा यूज़ नहीं हुआ। Okay, the details of the proposal, मतलब दो प्रपोजल उसका डेटा दिया हुआ है और तुमको क्या करना है, तुमको ग्रोथ रेट निकालना है सस्टेनेबल। तो सस्टेनेबल ग्रोथ रेट का फॉर्मूला क्या होता है, G is equal to B into R. याद करो मैंने वहाँ पे कई बार डिस्कशन भी किया, वी हैड लाफ्ड ऑल्सो कि आईपीसीसी में, अ, रेशियो एनालिसिस में एक चैप्टर होता है, अ, रेशियो एनालिसिस चैप्टर है तुम्हारे आईपीसीसी, आईपीसीसी में या सी इंटर में व्हाटएवर, एंड वहाँ पे एक, अ, मेथड है आरओई कैलकुलेट करने का, उसका नाम है ड्यूपॉन्ट मॉडल, 3 स्टेप ड्यूपॉन्ट मॉडल। मैंने उस मॉडल को डिटेल में तुम्हारे सामने 3 स्टेप ड्यूपॉन्ट मॉडल याद करो मैंने लिखवाया है, अ, एंड मैंने ये भी तुमको बोला था कि हो सकता है इक्विटी में कोई सम आए और सम में सब कुछ डेटा दे रखा है, जी नहीं दे रखा है, जी नहीं दे रखा है, तुमको कैलकुलेट करना पड़ेगा, उसके लिए आरओई लगेगा और आरओई के लिए तुमको ये सारे डेटा लगेंगे। So ROE is PAT by net worth, okay, और उसको अगर ब्रेक करोगे तो 3 स्टेप ड्यूपॉन्ट मॉडल से तुम ब्रेक कर सकते हो। सबसे पहला net profit margin multiplied with asset turnover into equity multiplier, पूरा लिखाया हुआ ही अच्छे से, ओके, वही चीज़ सॉल्व करनी है इस सम के अंदर में एक्चुअली, और कुछ भी नहीं करना है। तुमको G is equal to B into R करना है, बात खत्म हो गई। अब बी अगर मैं प्रपोजल 1 का देखूं तो रिटेंशन रेशियो 75% का दिया हुआ है, तो बी भी दिया हुआ है, तुमको आरओई निकालना पड़ेगा। आरओई निकालने के लिए ड्यूपॉन्ट मॉडल का 3 स्टेप मॉडल यूज करना पड़ेगा। तो सबसे पहले देखो नेट प्रॉफिट मार्जिन 4% की दे रखी है तुमको already, okay. Target asset to sales ratio ये तुमको दे रखा है, तो एसेट टर्नओवर क्या होता है, सेल्स बाय एसेट्स। तो बेसिकली एसेट बाय सेल्स दे रखा है और तुमको सेल्स बाय एसेट्स चाहिए, तो 0.65 है, वह अगर इसको इन्वर्स करोगे 1 बाई 0.65 करोगे तो तुम्हारा रिक्वायर्ड रेशियो आ जाएगा। तो दोनों के लिए इतना तो सॉल्व हो गया, एक और बचा क्या, इक्विटी मल्टीप्लायर। इक्विटी मल्टीप्लायर क्या होता है, टोटल एसेट्स बाय इक्विटी, मतलब क्या, टोटल एसेट्स में से कितने एसेट्स की फंडिंग, कितने प्रोपोर्शन की फंडिंग इक्विटी के पैसों से कर रखी है, ये मतलब होता है। तो total assets means what, debt plus equity. देखो दे रखा है ना डेट इक्विटी रेशियो यहाँ पे टू इज टू थ्री, अगर मैं टू प्लस थ्री कर दूंगी तो क्या हो जाएगा, वो टोटल एसेट्स हो जाएगा। और इक्विटी तुम्हारा कितना है यहाँ पे 3, तो 2 प्लस 3 डिवाइड बाई 3 करोगे तो इक्विटी मल्टीप्लायर आ जाएगा। सेम फॉर बोथ। तो जब तुम इन तीनों को you know अकॉर्डिंगली, जैसे one by point six five into four percent into Two plus three by three, इन तीनों को मल्टीप्लाई करोगे, तीनों रेशियोज को, तो you will get R O E. Okay, और उस आर ओ ई को तुम 75% से मल्टीप्लाई करोगे तो तुमको मिल जाएगा, अ, sustainable growth rate as per proposal number 1। Proposal number 2 में थोड़ी सी डिफिकल्टी लेवल दे रखी है, तो देखो मैंने सॉल्व कराया है यहाँ पे, क्योंकि वहाँ पे रिटेंशन रेशियो नहीं दे रखा है, बट सॉल्व कर सकते हैं ना। तो यहाँ पे ये मैंने लिखा ज़रूर है पर इसका कोई भी काम नहीं आया यहाँ पे, राइट। तो सेम तरीके से मैं गई, retention ratio is 1 minus pay out ratio लिखा हुआ है, and G is equal to B into R, PAT by net worth, DuPont model, net profit margin, asset turnover, equity multiplier, PAT by sales, sales by assets and total assets by net worth. तो देखो 4% net profit margin, one by point six five, and ये करोगे तो दोनों का देखो आर ओ ई ले आई मैं। और सस्टेनेबल ग्रोथ रेट प्रपोजल 1 का आ गया बिकॉज 75% तुमको सब में दिया हुआ था, खत्म हो गई बात। प्रपोजल नंबर 2 में उन्होंने तुमको dividend का अमाउंट दे रखा है और इक्विटी दे रखा है, राइट, और तुमको रिटेंशन रेशियो चाहिए, करेक्ट। तो मैं तुमको क्या बोल रही हूँ कि रिटेंशन रेशियो निकालने के लिए तुमको पैट लगेगा। तो I don't know how many of you could remember, लेकिन ये सारी बातें क्लास में हो रखी है। अगर तुम आर ओ ई का परसेंटेज, रिटर्न ऑन इक्विटी का परसेंटेज, फर्स्ट लेक्चर ऑफ इक्विटी में ये बताती हूँ मैं, ब-, ब-, मतलब जी निकालने का फ-, मैंने डिराइवेशन भी दिखाया हुआ है, वहाँ मैंने ये बात बोली थी कि आर ओ ई का परसेंटेज अगर तुम इक्विटी पेडअप पे लगाओगे या नेटवर्थ पे लगाओगे तो तुमको क्या मिल जाएगा पता है, पैट मिल जाएगा। कितना लगाया कितना कमाया। तो आर ओ ई को जब तुम इक्विटी वैल्यू पे लगाओगे तो तुमको पैट मिल जाएगा, राइट, और dividend का अमाउंट दे रखा है, तो पैट में से dividend का अमाउंट अगर तुम माइनस करोगे तो तुमको क्या मिल जाएगा, तुमको रिटेंशन का अमाउंट मिल जाएगा। और रिटेंशन के अमाउंट को अगर तुम पैट से डिवाइड करोगे तो तुमको रिटेंशन रेशियो मिल जाएगा। देखो यहाँ पे मैंने लिखा भी है, the sum does not provide retention ratio, we can compute PAT by applying ROE percentage on the provided equity data of the proposal 2. PAT rupee 1 lakh into 40.32% ये दिया हुआ है, dividend दिया हुआ है, मैंने माइनस करके निकाला। देखो, अ, चालीस हज़ार तीन सौ बीस, फोर्टी थाउजेंड थ्री ट्वेंटी में से तीस हज़ार माइनस करोगे तो ये तुम्हारा रिटेन्ड अमाउंट हो गया, और उसको वापस से तुम पैट से डिवाइड करोगे तो तुम्हारा रिटेंशन रेशियो आ गया, मल्टीप्लाई करो आंसर आ गया। लेकिन एकदम स्ट्रेट फॉरवर्ड थोड़े ना देंगे कि ड्यूपॉन्ट मॉडल से निकालो एंड ऑल दैट, उसकी, उसकी एप्लीकेशन कहीं ना कहीं देंगे ना, तो भी ये सम काफ़ी करने जैसा था गाइस। आई डोंट नो कितने लोग समझ पाए, लेकिन तुम डर गए होंगे शायद पॉसिबली देख के कि पहले कभी नहीं करा हुआ है, बस वही रीज़न है। अब क्वेश्चन नंबर टू बी, ये तुम्हारा स्वैप का सम है, ये भी हम लोगों ने क्लास में इस तरह के सम्स काफ़ी सारे absolute advantage and comparative advantage का सम है। मैंने बताया हुआ है तुमको कि जब भी ऐसा सम आएगा तुमको तो तुम क्या करोगे, पहले फॉर्मेट को चेंज करोगे। हमें पार्टीज ए और बी एक दूसरे के नीचे चाहिए, ऊपर फिक्स्ड नीचे फ्लोटिंग, प्रेफरेंस लिख करके तुम पाँच, पाँच स्टेप में सम को ख़त्म कर दोगे। Total cost of borrowing without swap, total cost of as per preference लोगे, right, total cost of borrowing with swap, दोनों का, अ, डिफरेंस निकालोगे तो क्यू डी निकल जाएगा, शेयरिंग करो, effective cost of A effective cost of B कर दो, और एक्स्ट्रा तो कुछ भी नहीं करना था।
देखो यहाँ पे देखो मैंने वापस अरेंज किया ना, वापस पार्टीज नीचे लिया है और उन, उनकी प्रेफरेंसेस दे रखी है फिक्स्ड और फ्लोटिंग। डिफरेंस निकाला मैंने, ओके, और यहाँ पे टोटल कॉस्ट ऑफ बोरिंग ये आया, total cost of borrowing 2.75, credit differential देखो लिया ना यहाँ पे दोनों का, तो कितना आ गया। वैसे भी कर सकते थे टू माइनस पॉइंट टू फाइव करते तो वन पॉइंट सेवन फाइव तुमको आ जाता था। शेयर ऑफ इंटरमीडिएरी सब में दिया हुआ है ट्वेंटी फाइव बी पी एस, जो बच गया one seventy, one point seven five percent is one seventy five B P S, okay. तो वन सेवेंटी फाइव बी पी एस में से इंटरमीडिएरी 25 लेके जाएगा, ऐसा सेम सम हमने क्लास में किया हुआ है, ओके। वन बाई टू करोगे तो दोनों का आंसर आ गया, इफेक्टिव कॉस्ट निकाल दो, बात खत्म हो गई सब में, ओके। तो वही जब बहुत टफ की बात आई तो मुझे लगा सच में कि पेपर पता नहीं क्या आ गया, बट मैंने देखना चालू किया शांति से, लेकिन शायद, अ, जिस एनवायरनमेंट में तुम थे और जिस एनवायरनमेंट में मैं थी उसमें फ़र्क है थोड़ा सा। Next question is question number three A. ये क्वेश्चन देख के कोई भी स्टूडेंट ये नहीं मुझे बोल सकता है कि, अ, ये मुझे नहीं आता है या आप, मुझे नहीं पढ़ाया गया, क्योंकि ये क्वेश्चन दो क्वेश्चंस का कॉम्बिनेशन है। एक क्वेश्चन वो जहाँ पे वाई टी एम निकालना है, मार्केट प्राइस निकालनी है। मैंने बहुत डिटेल में ड्यूरेशन, मॉडिफाइड ड्यूरेशन, अ, ये टॉपिक को बहुत डिटेल में पढ़ाया है। कन्वेक्सिटी मैंने, अ, तुम्हारे पहले के बैचेस जो होंगे, मतलब बहुत पहले जो होंगे, उसमें शायद क्लास में नहीं कराया, बट मैंने YouTube में एक लेक्चर अपलोड किया था कन्वेक्सिटी का बहुत डिटेल के अंदर में, और मैंने YouTube के जो इम्पोर्टेंट, अ, सम्स थे उसका लिंक बना के एक पेज पे मैंने अक्रॉस द ग्रुप्स शेयर किया था, उसमें से कन्वेक्सिटी भी बहुत इंपॉर्टेंट था। काफ़ी बच्चों ने कन्वेक्सिटी का वो लेक्चर देखा और मतलब बेसिकली, अ, बॉन्ड की वैल्यू वापस निकालनी for a change in interest rate as per the full valuation method and as per the shortcut और वोलेटिलिटी मेथड, मैंने क्लास में इसका भी सम कराया हुआ है। तो ये दो सम का combination and that is how the question became lengthy also. तो गाइज ये भी सम में आपको पूरा का पूरा 7 मार्क्स आने जैसा था, कोई भी एक पार्ट ऐसा नहीं है जो आपको सम में नहीं आना चाहिए था, बिकॉज पूरा क्लास में करा हुआ था। ओके, नहीं मतलब मैं ये नहीं बोल रही कि सारे बच्चों ने कंप्लेन किया है, बहुत, अ, बहुत सारे बच्चों ने बोला कि मैम कॉन्सेप्ट सारे क्लास में डिस्कस थे and we could manage. Of course I am do not know कि whether I will get an exemption 70-80 marks और not, but I will pass definitely. Okay, तो सोल्यूशन लेकिन देख लो इसका। तो इसमें मुझे लगता नहीं मैं बहुत ज़्यादा समझाऊंगी तुमको। 5 साल का बॉन्ड है और, अ, कूपन मैंने कैश फ्लोज बनाए हुए हैं, पीवी निकाला 10% है, और पीवी भी फैक्टर ना भी निकालो तुमको या, अपने को याद रहता है। तो बेसिकली ये तुमने, अ, ड्यूरेशन का, ड्यूरेशन का निकाल दिया पूरा, प्राइस है, मैकॉलेज ड्यूरेशन ये आया तुम्हारा, volatility is as good as modified duration, right, and computation of convexity. तो कन्वेक्सिटी निकालने का बहुत जगह पे अलग-अलग मेथड्स होते हैं, राइट। तो मैंने तुम्हारे करिकुलम में, तुम्हारे Institute के जो बुक में जो फार्मूला दे रखा है, मैंने वही वाला फार्मूला यूज़ किया है। And, uh, I try to compute, uh, the price of the bond for one percent, uh, one percent increase in the interest rate, 1% decrease in the interest rate, and use this formula of convexity. You know, this is the formula given in your, uh, module, and that is why I preferred, uh, following this. तो convexity, उन्होंने सिर्फ convexity निकालना है, लेकिन, uh, कन्व-, मैंने जो सम कराया है YouTube पे, उस पे, उस पे कन्वेक्सिटी इफेक्ट भी निकालने को बोला है, और न्यू प्राइसेस से फिर यूज़, मतलब इससे भी एडवांस लेवल मैंने कराया हुआ है। हर ग्रुप में मैंने बार-बार वो लिंक डाली थी कि प्लीज़ इसको पढ़ो, मुझे नहीं पता ना, हमें किसी को भी नहीं पता कौन सा सम पेपर के अंदर आएगा। तो कन्वेक्सिटी बहुत ड्यू था, जब से New Course लॉन्च हुआ कन्वेक्सिटी पे सम नहीं पूछा था, तो ऐसा मेरे को एकदम से स्ट्रांग फीलिंग थी कन्वेक्सिटी कभी भी पूछेंगे, और पूछा इन्होंने। Okay, expected market price, uh, by duration method and by intrinsic value method, ये भी सम हम लोगों ने किया हुआ है गाइज ऑलरेडी। और उन्होंने बोला है अगर ब्याज का रेट 2% से अगर गिरता है तो let us know कि ड्यूरेशन मेथड मतलब एमडी मेथड से और रीप्राइजिंग मेथड से वापस से पूरा करना है। तो तुमको ये पता होगा कि एमडी अगर 3.8655 है तो इसका मीनिंग क्या है, अगर इंटरेस्ट रेट 1% से चेंज होगा तो बॉन्ड की प्राइस 3.8655% से ऑपोजिट डायरेक्शन में चेंज करेगी, राइट। यहाँ पे 2% से ब्याज गिरा है, तो अगर 2% से ब्याज गिरा है तो 3.8655 इंटू 2% से बॉन्ड की ओरिजिनल प्राइस बढ़ जाएगी। देखो ये वाला स्टेप, ओके। और उसके या फिर इंट्रिंसिक वैल्यू में क्या है, 10% माइनस 2% 8% से प्रॉपर valuation करो। दो प्राइस आती है यहाँ पे, ये 160 आया है यहाँ पे 10,000 और यहाँ पे 199 है। This difference is only because of convexity. Okay, तो just see the solution and अगर बहुत डिटेल में अगर पढ़ना है तो कन्वेक्सिटी का वो YouTube से लेक्चर निकालो और वो पूरा का पूरा सम कन्वेक्सिटी पे ही फोकस करता है। आई एम श्योर किसी को भी समझेगा वो, ठीक है। I am moving on to the next sum. ये सम में टाइम लगा मुझे भी करने में क्योंकि दो बार दिया है। dividend री इन्वेस्टमेंट प्लान से भी करने को बोला और साथ में उन्होंने बोनस प्लान के लिए भी करने को बोला है, राइट। तो यहाँ पे देखो और काफ़ी लेंदी दिया। तो बेसिकली मतलब सम में क्या करना पड़ेगा अपने को, ये जो डेटा दे रखा है ना तुमको यहाँ पे 9,20,000 का इन्वेस्टमेंट है और twenty seven lakh seven forty eight point six zero का एवरेज प्रॉफिट बोल रहा है। अगर तुम ये सम, अ, का टाइम पीरियड देखोगे तो पूरे 5 साल का हिसाब है, यानी कि ये जो डेटा है ना एवरेज प्रॉफिट, इसको इंटू 5 करोगे ना तो तुमको टोटल प्रॉफिट आ जाएगी, राइट। और इन्वेस्टमेंट दे रखा है। मैंने एक सम कराया था तुम लोग को म्यूचुअल फंड्स में सन एंड मून लिमिटेड का, उसमें याद करो लास्ट स्टेप क्या था। लास्ट स्टेप था total sale proceeds minus initial investment by investment into 100, percentage में आंसर आता था टोटल रिटर्न। यहाँ पे बाई इन्वेस्टमेंट नहीं करना क्योंकि रिटर्न अमाउंट में है। तो मैं अगर ये, अ, 27 इंटू समथिंग को इंटू 5 करूँगी तो टोटल प्रॉफिट आ जाएगी, और इन्वेस्टमेंट के साथ एडजस्ट करूँगी तो सेल प्रोसीड आ जाएगी गाइस। सेल प्रोसीड को अगर मैं 49 से डिवाइड करूँगी, बिकॉज वो लास्ट वाला एनएवी है dividend री इन्वेस्टमेंट का, तो अपने को क्या आ जाएगा, अपने को क्लोजिंग नंबर ऑफ यूनिट्स आ जाएगी। और क्लोजिंग नंबर ऑफ यूनिट्स अपने को एक मिल गया तो अपने को बैक कैलकुलेट कर करके ऊपर जाना पड़ेगा। देखो यहाँ पे टोटल प्रॉफिट निकाल ली मैंने और यहाँ पे सेल प्रोसीड्स आ गई, और उसके बाद मैंने 49 से डिवाइड करके मैंने 21607 मैंने निकाल लिया नंबर ऑफ यूनिट्स। ओके, और बेसिकली उस डेट को, लास्ट डेट को कोई भी dividend नहीं है। देखो ना यहाँ पे number of closing units on thirty first three same रहेगा, ओपनिंग यूनिट्स अपने को नहीं पता, उससे पीछे डेट वाले को 31/3/19 को एक्स अज्यूम किया है, तो क्लोजिंग 21607 है, यानी कुछ ना कुछ पैसे ऐड होकर के इन्वेस्ट में वापस से, तो किस प्राइस पे, 45 के एनएवी पे, राइट। नाउ कितना dividend मिला, 1.5 rupees. How, 15% on 10 rupees will be 1.5 rupees multiplied with the opening units. देखो डिवाइड करके ये आंसर निकाला, बस सेम तरीके से तुमको सॉल्व करते तुम जाओगे तो तुमको एनएवी मिल जाएगी। उसी तरह से बोनस प्लान के अंदर में भी यू नो एवरेज यील्ड दे रखा है, उसको 5 से मल्टीप्लाई किया मैंने, सेल प्रोसीड निकाला और उसके बाद, अ, एनएवी से डिवाइड करके अपने को closing and closing number of units मिले, एंड सेम तरीके से अपने क्या किए, पीछे चले गए कि अगर तुम्हारे क्लोजिंग यूनिट्स 120% है जो बोनस के साथ में एडजस्टेड है तो 100% क्या होगा, तो 25,000 आ गया। सेम तरीके से वहाँ पे देखो, अ, बोनस दे रखा है तुम्हारा, उसको भी बैक कैलकुलेट किया तो उसकी भी एनएवी आ गई। I am not getting into the detailing because बहुत लंबा हो जाएगा lecture, so you can just see the solutions basically. देखो 4A ये क्वेश्चन गाइस, अ, हमारे टेक्स्ट बुक के अंदर में है, लेकिन दोनों क्वेश्चन में फ़र्क सिर्फ सुन लो कितना है करके। ये समय valuation में बिल्कुल शॉर्ट में जा रही हूँ, इस समय valuation करने को बोला है कंपनी का एक नॉर्मल मेथड से, वैल्यू नेटवर्थ प्लस, अ, 5 साल का प्रॉफिट, ओके। लेकिन नेटवर्थ में, अ, बिल्ड, लैंड एंड बिल्डिंग का जो valuation लास्ट 3 साल से नहीं हुआ है, तो ऑब्वियसली बात है तुम फेयर वैल्यू लोगे, यानी कि 190 3 साल पहले की वैल्यू, उसको मैंने 1.3 से 3 साल के लिए आज की वैल्यू ले ली, बाकी सारा एडजस्टमेंट करके मैंने यहाँ पे नेटवर्थ निकाल दिया और उसमें 5 साल की प्रॉफिट ऐड करी है। इस मेथड का एक सबसे बड़ा फ्लॉ है कि इसमें डिस्काउंटिंग नहीं हो रही। देखो इस डेटा का जो ये जो प्रॉफिट्स है ना, फाइनेंस में हम कैश फ्लोज की डिस्काउंटिंग जरूर करते हैं, मतलब टाइम वैल्यू ऑफ मनी का कंसिडरेशन नहीं आया है। तुम इसको मतलब बेसिकली इसको और इसको ऐड करोगे तो ये वैल्यू हो गई, एक वैल्यू हो गई, और उसको नंबर ऑफ शेयर से डिवाइड करोगे तो तुमको पता चलेगा कितनी प्राइस सामने वाले को पे करनी है। नंबर ऑफ शेयर सब में नहीं दिया हुआ है, पेड अप को, अ, फेस वैल्यू से डिवाइड करके नंबर ऑफ शेयर्स निकालना पड़ेगा, वो देखो, और फिर प्राइस निकलेगी। वियर्ड पार्ट क्या है, हमारी बुक में जो सम है उसमें परसेंटेज वो आया है वो 1%, 2%, 5% आया, विच सम्स लाइक नॉर्मल। यहाँ पे परसेंटेज जो आया है वो इतना बड़ा आया है।
एक और मेथड से वैल्यू करना है, वो है dividend डिस्काउंट मॉडल। dividend का डेटा दिया हुआ है यहाँ पे, ओके, उसमें D one divide by K E minus G से तुम सॉल्व करके आंसर निकाल सकते हो। दिक्कत सिर्फ एक बात की है, सम में के ई नहीं दिया हुआ है। हमारी बुक में जो सम है वो आर टी पी का सम है, वहाँ पे R F R M beta का डेटा दिया हुआ था और हम के ई कैलकुलेट कर पाए। यहाँ पे दो ही तरीके हैं, या तो तुम D one by P zero करके बैक कैलकुलेट निका-, करके निकालो, या फिर तुम अज्यूम करो। ओके, मैंने 25% अज्यूम करके सम किया है। तुम बोलोगे मैम 25 क्यों किया? क्योंकि ग्रोथ जब 18% की है तो ऑब्वियस सी बात है उससे थोड़ा सा गैप लेकर के अपन, because company high growth phase में 18% की ग्रोथ अच्छी ग्रोथ मानी जाएगी। तो अगर कंपनी हाई ग्रोथ फेज में है तो risk of the share holder should be relatively on a higher side. और यहाँ पे 124.76 का प्रीमियम आया। मेरे को ये ज़्यादा रीजनेबल लगा, या मेथड, ये मेथड ऑफ valuation ज़्यादा बेटर लगा। उसका दो, उसके दो रीज़न है। Number one, the premium looks much reasonable in comparison to 300 some percent. Number two, it considers time value of money which is ignored in the first part. Okay, okay. अब ये वाला सम, इसमें मैं कुछ भी नहीं समझा रही तुमको बिकॉज ये सम ऑलरेडी काफ़ी बार पीएम में भी आ चुका है, एग्जाम में आ चुका है। सिर्फ एक चीज़ की दिक्कत है, आई थिंक कि उन्होंने, अ, जो डेटा दे रखा है तुम्हारे, तुमको, वो जो डेटा उन्होंने दे रखा है वो इस तरह से दे रखा है, दिखाती हूँ तुमको, रुक जाओ। डेटा इस तरह से दे रखा है। तो एक्चुअली ये, अ, यूरो पर डॉलर नहीं है, डॉलर पर यूरो, ये वाली चीज़ से प्रॉब्लम आई बच्चों को। तो बट कॉमन सेंस यूज़ करके और तुमको सम सॉल्व करना पड़ेगा। 3 पॉइंट आर्बिट्राज का नॉर्मल सम है, कुछ भी डिस्कस करने जैसा नहीं है, but this are the answers guys. Okay, या तो तुम चालू करते ए से, या तुम चालू करते, अ, कहाँ से चालू करते, और डॉलर सी से चालू करते। मैंने ए से चालू किया, आंसर आ गया, मैंने छोड़ दिया बिकॉज दोबारा करूँगे तो लॉस ही आएगा अपने को। अब ये जो सम है ये अपनी बुक में कहीं भी नहीं है, ना मैंने पढ़ाया है। ओके, लेकिन मैंने जो नया वाला फास्ट ट्रैक रिकॉर्ड किया है, रैपिड एंड स्विफ्ट, उसमें ये सम मैं रिकॉर्ड कर चुकी, मतलब मुझे पता नहीं था कि ये सम आने वाला है एग्जाम के अंदर में। तो इसमें क्या है गाइस, दो ऑप्शन है कि बंदे के पास में, let me see the sum and then we can discuss. इसमें पैसे हैं बंदे के पास में 400 बिलियन, 200 बिलियन की इन्वेस्टमेंट करनी है, या तो जापान में करेगा या यूएस में करेगा। जापान में करेगा तो सिक्योरिटी में करेगा, यूएस में करेगा तो डॉलर में करेगा, राइट। तो यहाँ पे रेट दे रखी, वापस से गुफ अप किया। ये जो रेट है ना, वापस मुझे कन्फ्यूजन हो गई कि ऊपर तो अभी तुरंत सम देखा उसमें उल्टा था, इसमें वापस से ऐसे दिया हुआ है। तो फिर मैंने सेंस लगाया कि U S D slash I N R zero point zero one four, यानी कि ये रेट रुपी पर डॉलर नहीं, सच में डॉलर पर रुपी है। और अगर ये डॉलर पर रुपी है तो ये भी 1.58 येन पर रुपी है। मतलब this is something I agree that the students will get a lot of problem out there, but मैंने ये भी मेंटेन किया है कई बार कि गाइस कुछ ना कुछ हिंट तुमको सम के अंदर मिल जाएगा बाय गॉड्स ग्रेस। और यहाँ पे ये वाला हमारे लिए हिंट बना। तो तुम क्या करोगे, 200 बिलियन रुपीस को कन्वर्ट करोगे 1.58 की रेट पे, जापान लेके जाओगे, ओके। उसके बाद वो आ गया तुम्हारा, वो रहने देना है तुमको। 25 बिलियन तुमको dividend मिला और 11.9276 तुमको income stock lending. Stock lending क्या होता है? फॉर एग्जाम्पल मैं ब्लू चिप मैं इन्वेस्टर हूँ। इन्वेस्टर क्या होता है? पैसा लंबे टाइम के लिए इन्वेस्ट करता है। और दूसरा क्या होता है? ट्रेडर होता है। तो इंडिया में, मैं इंडिया की बात कर रही हूँ, सब जगह वैसे एप्लीकेबल है ये, stock holding corporation of India, S H C I. तो मैं क्या करूँगी, अपने स्टॉक्स को एस एच सी आई को मैं लेंड कर दूंगी कि आप इस स्टॉक्स को लो। वो स्टॉक्स को जो ट्रेडर्स होते हैं, यू नो, जो शॉर्ट सेलर्स होते हैं, वो बोरो करते हैं, they pay money for that definitely, और they short sell and then return the stocks back for a small amount, for a some, मतलब small amount, big amount, whatever, but for some money. तो उसमें मैं इन्वेस्टर हूँ, 200 बिलियन रुपीज़ इन्वेस्ट कर रही हूँ, तो मैं क्या करूँगी, अपने स्टॉक्स को अवेलेबल कर दूंगी शॉर्ट सेलर्स को, and they will give me some income. वो इनकम दे रखी है 11.9276। तो तुम, तुम जब वापस जाओगे ना, तुम क्या क्या ऐड करोगे, 25 प्लस 11.9276, और क्या ऐड करोगे, तुम जो प्रिंसिपल वैल्यू लेके आए थे ना उसको 98% कर दो, क्यों, 2% का डिस्काउंटिंग है, तीनों को ऐड करके 1.57 से, अ, कन्वर्ट कर दो वापस से रुपीज़ में। ये एक आंसर हुआ। दूसरा आंसर होगा कि 200 बिलियन रुपीज़ को तुम 0.014 को स्पॉट से तुम कन्वर्ट करके जाओगे यूएस में, रिस्क फ्री सिक्योरिटी में इन्वेस्ट करोगे और 0.013 पे वो तुम वापस लेके आओगे सारा पैसा। तुमको मैं आंसर दिखाती हूँ, जब तुम देखोगे तो तुम देखना कि तुमको दोनों में सेम आंसर आया, दोनों में बिल्कुल सेम आंसर आया और लगभग। तो बेसिकली तुमसे ये पूछ रहा है कि तुम कहाँ पे पैसा लगाएं। तो सबसे पहले जब रिटर्न की, अगर रिटर्न की बात आती और जापान में ज़्यादा रिटर्न मिलता तो हम बोलते हैं हमको जापान में लगाना चाहिए, लेकिन जब हमें रिटर्न सेम मिल रहे हैं तो हम स्टॉक में पैसा क्यों लगाएं, हम क्यों ना आरएफ में लगाएं। इसलिए we would choose and prefer to invest in US because we are getting the same return but without risk. This is answer and this is answer for the second part guys. ये सेकेंड पार्ट का आंसर है, देखो this is the second part answer. Okay, ये फर्स्ट पार्ट का आंसर था और ये सेकेंड पार्ट का आंसर था, ठीक है ना। मतलब कन्वर्जन तुम कर लेना अपने से, वो इतना मुश्किल नहीं है। एक और सम है शायद तुम्हारा, ये वाला सम। गाइस मैं, अ, अपने जब पोर्टफोलियो पढ़ते हैं तो एक जगह पे तीन फार्मूला लिखाती हूँ टुवर्ड्स द लास्ट, उसमें कोएफिशिएंट ऑफ डिटर्मिनेशन का एक फार्मूला लगाती हूँ, it is a squared form of coefficient of correlation. ये सब में शार्प रेशियो निकालना है, ट्रेनर्स रेशियो निकालना है, करेक्ट है। शार्प रेशियो क्या होता है, R P minus R F by sigma P, और ट्रेनर रेशियो क्या होता है, R P minus R F by beta. यहाँ पे सम में शार्प रेशियो निकालने का कोई इश्यू नहीं है बिकॉज आर पी 7 हो गया, आर एफ 9 हो गया, आती हूँ मैं, और वेरायंस दे रखा है, तुम 92.16 का रूट लोगे तो सिग्मा पी मिल जाएगा, ये सॉल्व हो जाएगा तुमको। तीनों के लिए, ग्रोथ के लिए, बैलेंस के लिए, रेगुलर के, तीनों के लिए कर लोगे तुम। ट्रेनर निकालने के लिए दिक्कत आएगी, बीटा नहीं दे रखा है, लेकिन कोएफिशिएंट ऑफ डिटर्मिनेशन दे रखा है ना। आर स्क्वायर का एक सम भी करवाया था, S R by T R, S R को ब्रेक करो, beta square multiplied with the variance of market divide by variance of the asset, यहाँ पोर्टफोलियो है तो सिग्मा स्क्वायर पी।
अब दिखाती हूँ तुमको, देखो यहाँ पे ये तो सिंपल है। अब ये वाला पार्ट देखो, ये वाला खैर देख लो, लेकिन देख लो if you want to click a picture और something, this is, this should be the answer. Okay now, या फिर पॉज भी कर सकते हो। और ये यहाँ पे ऐसे कर ब्रेक करोगे तो तुम्हारे पास कोएफिशिएंट ऑफ डिटर्मिनेशन है, मार्केट का वरायंस है और एसेट का भी वरायंस, सिग्मा स्क्वायर पी भी है, तो बीटा निकल जाएगा, उसका रूट लो, तीनों का बीटा मिल गया, और ट्रेनर रेशियो निकाल दो, और उसके बाद तुमको मार्केट के साथ कंपेयर करना है। इस सब में सिर्फ एक गुफअप थी और वो है आरएफ का रेट। आरएफ का रेट वाज 9 और इसलिए हमें हर जगह नेगेटिव आंसर आया। I think there was some issue because सारा आपका आंसर अगर नेगेटिव आता है तो मेरे लिए आंसर सॉल्व करने का मतलब नहीं निकलता बिल्कुल भी, राइट। लेकिन हम सॉल्व तो कर ही सकते हैं ना, आंसर वियर्ड आए वो उनका प्रॉब्लम है, आंसर तो तुम सॉल्व कर ही सकते हो और कंक्लूजन भी दे सकते हैं, बिकॉज मार्केट का जीरो आया और उन सब का नेगेटिव आया है, यानी मार्केट ने उन लोगों से बेटर परफॉर्म किया है या फिर पोर्टफोलियोज ने मार्केट के मुकाबले कम अच्छा परफॉर्म किया है, राइट, दैट वे। तो कोएफिशिएंट ऑफ डिटर्मिनेशन का पूरा गेम था और कुछ भी नहीं था सम में, राइट। नेक्स्ट गाइस, सिक्स ए का जो सम है, सिक्स ए के सम में एक इशू थी कि मुझे दो इशू आई रादर। एक इशू ये थी कि वो जो उन्होंने बोला ना कि 4 रुपया नेक्स्ट, और उसके बाद बोले 4 साल तक 20% से बढ़ेगा, राइट। तो आई वाज कंफ्यूज कि डी वन इज 4 और D one is like 4 plus 20%, right. कभी कभी क्या होता है फाइनेंस में कि 4 is as per today's purchasing power parity, मतलब 4 आज के हिसाब से है और उसके बाद मतलब I hope you understand the inflation का जो तुम्हारे सम्स होते हैं, तो 4 is as per today and उसमें अपने को 20% लगा के 400, बिकॉज सम तभी बैठ रहा है ये पूरा। और फिर मैंने क्या किया है, 8 साल तक मैं गई, एक एक परसेंट से कम करा और 7 ईयर्स तक मैंने हाई ग्रोथ फेज, ये लीनियर फॉल का सम है, ये सम अपने कोई भी बच्चा करता है, लेकिन क्योंकि डेटा में क्लैरिटी बहुत ज़्यादा नहीं थी and that is why it is possible that कि उन्होंने गलत सोल्यूशन कर दिया होगा, बिकॉज नहीं क्लिक करेगा उनको 3 घंटे के अंदर में। तो सेवन ईयर, सेवन ईयर्स तक मैंने जीएस लिया है और डी एट को मैं जीसी लेकर के मैंने सम को सॉल्व कर दिया, राइट। तो I mean, I, I did that, that way. I don't know what would be their solution. I'm not sure about that. Okay, so this is what, and जो last का समय है that is APV model. Okay, and APV model as per capital budgeting में हम पढ़ते थे, जो कि हमारे पोर्शन में नहीं है, स्टिल वो सम उन्होंने दिया है। अगर तुम करना चाहो तो base case NPV plus present value of interest tax interest benefits and minus flotation cost, वो करके करना पड़ेगा। इसमें दिक्कत एक सेट ऑफ बच्चों को आएगी जिन्होंने capital budgeting प्रॉपरली ना तो सीए इंटर में पढ़ा और ना ही उनके जब वो फाइनल में आए तो वो हट चुका था। तो You know वो जो बच्चे हैं उनके लिए आई आई रियली डाउट कि उनको एपीवी कितना आता होगा कितना नहीं आता होगा। दैट क्वेश्चन इज़ अ एक वो सम मुझे डाउट है बच्चों को आएगा करना, जो आता था उसमें डेटा गड़बड़ थे। तो that is why this paper became difficult for you, ये मैं तुमको बोलना चाह रही हूँ। अदरवाइज अगर डेटा में क्लैरिटी होती तो मेजॉरिटी सम्स अपने बच्चे ब्रेक कर लेते थे, कोई टेंशन नहीं होती। लेकिन अगर तुमने पेपर दिया है तो भी तुमको नहीं टेंशन लेनी है, बिकॉज जो हो गया अभी जो हो गया, जो नंबर आएंगे वो आएंगे, नहीं अच्छे आएंगे तो अगली बार पेपर लिखेंगे। और जिन बच्चों ने ऑप्ट आउट किया है गाइज, आपके पास टाइम है, आप थोड़ी प्लीज़ ज़्यादा प्रैक्टिस करो और करके प्रिपरेशन अच्छी करो। Okay, that was my message and I think हमें इतना ज़्यादा भी स्ट्रेस नहीं लेना चाहिए। It's okay, it's okay, that is मतलब बहुत ज़्यादा स्ट्रेस लेके अगर कोई काम करोगे तो कोई मतलब नहीं निकलेगा। So just be kind of very very comfortable and study hard, but पढ़ाई आप बहुत सारी करो। Okay, that was from my side. Thank you so much.